मायावती जी ने अपने जन्मदिन पर इंडिया गठबंधन को बैकफुट पर खड़ा कर दिया है। जिस प्रकार आसार लगाए जा रहे थे कि मायावती जी इंडिया गठबंधन में शामिल होगी या नहीं, अब उन्होंने अपने जन्मदिन पर यह बिल्कुल साफ कर दिया कि बीएसपी अकेले ही अपने दम पर 2024 लोकसभा चुनाव लड़ेगी। मायावती जी ने अपने जीवन में राजनीति में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। उन्होंने अपने पिछले राजनीतिक दौर के अनुभव के आधार पर ही यह फैसला लिया है। उन्होंने अपने भाषण में बताया है कि हमारी पार्टी गठबंधन न करके अकेले ही चुनाव इसलिए लड़ती है क्योंकि इस पार्टी का सर्वोच्च नेतृत्व एक दलित के हाथ में है, जिनके प्रति अधिकांश पार्टियों की जातिवादी मानसिकता अभी तक नहीं बदली है। यही मुख्य वजह है कि गठबंधन करके चुनाव लड़ने में बीएसपी का वोट तो गठबंधन से जुड़ी पार्टी को पूरा चला जाता है, लेकिन उनका अपना बेस वोट व विशेषकर अपर कास्ट समाज का वोट बीएसपी को ट्रांसफर नहीं हो पाता है। और इसके कुछ खास उदाहरण ये है कि यूपी में उन्नीस सौ तिरानवे में हुए विधानसभा के आम चुनाव सपा से गठबंधन करके लड़ने से बीएसपी को केवल 67 सीटें ही जीत कर आई थी, जबकि सपा को इसका ज़्यादा लाभ पहुंचा था। उसके बाद सन उन्नीस सौ छियानवे में बीएसपी ने यूपी में हुए विधानसभा के आम चुनाव कांग्रेस पार्टी से गठबंधन करके लड़ा था, जिसमें पार्टी की केवल 67 सीटें ही जीत कर आई थी। और इस चुनाव में भी कांग्रेस पार्टी को ही ज़्यादा फायदा हुआ था। तो तब फिर बीएसपी ने यहाँ सन 2002 में विधानसभा के हुए आम चुनाव में अकेले ही लड़ा था, जिसमें पार्टी की पहली बार सीटें 67 से बढ़कर 100 सीटें जीत कर आई थी, जिसमें दो हमारे विधायक सिंबल ना मिलने की वजह से समय से इंडिपेंडेंट जीत कर आए थे। उसके बाद सन 2007 में यूपी में विधानसभा के हुए आम चुनाव में बीएसपी ने फिर से अकेले चुनाव लड़कर यहाँ पे अपनी पूर्ण बहुमत की सरकार भी बना ली थी। मायावती जी ने विरोधी पार्टियों की जातिवादी मानसिकता पर भी सीधे प्रहार किया है, क्योंकि जातिवादी मानसिकता के लोग एक स्वतंत्र दलित नेतृत्व को स्वीकार नहीं करना चाहते हैं। बीजेपी और कांग्रेस के साथ-साथ समाजवादी पार्टी में भी जातिवादी मानसिकता के उदाहरण देखे जा सकते हैं। बीएसपी की 2007 से 2012 पूर्ण बहुमत की सरकार के बाद समाजवादी पार्टी की सरकार बनी, जिसमें उन्होंने बीएसपी के कार्यकाल में बनाए गए मेडिकल कॉलेज, यूनिवर्सिटी, पार्क और जिलों के नाम आदि जो ओबीसी एससी के महापुरुषों के नाम पर बनाए गए थे, उनके नाम बदलने का काम किया था। साथ ही ओबीसी एससी आरक्षण के विरोध में संसद में आरक्षण बिल फाड़ा गया।
और ओबीसी एससी कर्मचारियों अधिकारियों का डिमोशन भी किया गया। बीजेपी और कांग्रेस की बात करें तो ये लोग तो संविधान को ही खत्म करना चाहते हैं और अपनी जातिवादी, पूंजीवादी, संकीर्ण व सांप्रदायिक सोच के कारण ओबीसी, एससी, एसटी, गरीब, मजदूर, किसान और महिलाओं के हक अधिकारों के खिलाफ काम करते हैं। छल कपट से उनको गरीब, मजदूर, अशिक्षित, अंधभक्त और गुलाम बनाए रखना चाहते हैं। उनको कोई भी हक अधिकार नहीं देना चाहते। जबकि बीएसपी संविधान की सुरक्षा की बात करती है और ओबीसी, एससी, एसटी, अल्पसंख्यकों, किसानों, मजदूरों, महिलाओं आदि को संविधान में मिले अधिकारों की पक्षधर है और उनके लिए काम करती है। देश में बीएसपी एकमात्र बड़ी पार्टी है जो दलितों, पिछड़ों, गरीबों, मजदूरों, किसानों आदि की बात करती है, जो चाहती है देश में संविधान का राज हो, समता, स्वतंत्रता, न्याय और हक अधिकारों पर काम हो, गरीबी, बेरोजगारी, शोषण, अन्याय को खत्म किया जाए। आपकी क्या प्रतिक्रिया है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ रिवोल्ट 24/7। मैं हूं आपके साथ पंकज बाबरा। जय भीम।